लिंग। नीचे बने चित्रों को देखिए और वाक्यों को पढ़िए। माली पौधे लगा रहा है। मालिन फूलों की माला बना रही है। नौकर काम कर रहा है। नौकरानी सफ़ाई कर रही है। आपने देखा कि बाई ओर के शब्द पुरुष जाति के हैं और दाई ओर के शब्द स्त्री जाति के हैं। पुरुष जाति के शब्द माली, नौकर, स्त्री जाति के शब्द मालिन, नौकरानी। इन शब्दों की पहचान लिंग कराता है। लिंग संज्ञा का वह लक्षण है जो संज्ञा के पुरुषवाची अथवा स्त्रीवाची होने का बोध कराता है। उदाहरण, एक, लड़का दौड़ता है, पुरुषवाची। दो, लड़की दौड़ती है, स्त्रीवाची। तीन, पंखा चल रहा है, पुरुषवाची। चार, घड़ी चल रही है, स्त्रीवाची। लिंग के भेद। लिंग के दो भेद है। एक, पुल्लिंग। दो, स्त्रीलिंग। जो शब्द पुरुष जाति का बोध कराते हैं वे पुल्लिंग होते हैं। जो शब्द स्त्री जाति का बोध कराते हैं वे स्त्रीलिंग होते हैं। लिंग परिवर्तन के कुछ उदाहरण। पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, शिक्षक, शिक्षिका, अध्यापक, अध्यापिका, कवि, कवयित्री, लेखक, लेखिका, बंदर, बंदरिया, चूहा, चूहिया, बेटा, बेटी, बालक, बालिका, छात्र, छात्रा, मुर्गा, मुर्गी, बूढ़ा, बुढ़िया, चाचा, चाची, बकरा, बकरी, नाना, नानी, पुत्र, पुत्री, शेर, शेरनी, मोर, मोरनी, सेठ, सेठानी, नौकर, नौकरानी, ऊंट, ऊँटनी, हाथी, हथिनी, माली, मालिन, सुनार, सुनारिन, पंडित, पंडिताइन, बालक, बालिका, ग्वाला, ग्वालिन, मालिक, मालकिन, धोबी, धोबिन, कुत्ता, कुतिया, राजकुमार, राजकुमारी। कुछ शब्दों का लिंग परिवर्तन भिन्न रूप में होता है। पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, पिता, माता, बैल, गाय, सम्राट, सम्राज्ञी, राजा, रानी, श्रीमान, श्रीमती, पुरुष, स्त्री, पति, पत्नी, आदमी, औरत। लिंग की पहचान। वाक्य में प्रयोग करने से लिंग का पता चल जाता है। जैसे, मोर नाच रहा है, मोर पुल्लिंग। गुड़िया नाच रही है, गुड़िया स्त्रीलिंग। नीचे लिखे वाक्यों में लिंग परिवर्तन का प्रभाव देखिए। एक, धोबी कपड़े धो रहा है, धोबिन कपड़े सुखा रही है। दो, माली पौधा लगा रहा है, मालिन पौधा लगा रही है। तीन, रोहन का भाई भोला है, रोहन की बहन भोली है। चार, मेरा नौकर नया है, मेरी नौकरानी नई है। हमने पढ़ा और समझा। शब्द के जिस रूप से उसके नर या मादा होने की जानकारी मिले, उसे लिंग कहते हैं। लिंग के दो भेद है, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग।